हिंदू धर्ब में तुल्सी का पॉधा अत्यंत पूजनिये माना जाता है यह भगवान विश्नु को प्रिय है और कहा जाता है कि जिस घर में तुल्सी का पॉधा होता है महसुख समरिध्री और सकारातमक्ता का वास होता है वास्तु शास्ट में भी तुलसी को विशेश महत्व दिया जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में तुलसी का पौधा रखने के कुछ नियम भी है यदि इन नियमों का पालन नहीं किया जाता है तो तुलसी का शुप प्रभाव नहीं मिलता है आई जानते हैं घर में तुलसी का पौधा रखने के कुछ नियम तुलसी का पौधा घर के उत्तर पूर्व या उत्तर पश्यम दिशा में रखना सबसे शुब माना जाता है इसे कभी भी दक्षन दिशा में नहीं रखना चाहिए तुलसी का पौधा घर के मुख्य द्वार की पास रखना भी शुब होता है तुलसी का पौधा जमीन पर या उंचे स्थान पर रखा जा सकता है यदि आप इसे जमीन पर रख रहे हैं तो उसे गाय के गोबर और मिट्टी के मिश्रण में लगाएं यदि आप इसे उंचे स्थान पर रख रहे हैं तो एक मिट्टी का गमला या लकडी का पिटारा इस्तिमाल करें तुलसी के पौधे को नियमित रूप से पानी देना चाहिए इसे सुबह या शाम को पानी देना सबसे अच्छा होता है तुलसी के पौधे को सूरज की रौष्णी की भी आविशक्ता होती है इसे दिन में कम से कम 4-5 घंटे सूरज की रौष्णी मिलनी चाहिए तुलसी के पौधे को कभी भी छूने या तोड़ने से पहले अपने हाथों को धोले तुलसी के पौधे के पास कभी भी कूडा, कच्रा या गंदगी न रखें तुलसी के पौधे को नियमित रूप से दीपक जला कर पूजा करें यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि तुलसी का पौधा एक पवित्र पौधा है और इसका सम्मान करना चाहिए यदि आप इन यमों का पालन करते हैं तो तुलसी का पौधा आपकी घर में सकारात्म गूर्जा और सुक्सम्रिधि लाएगा